अब हम एक प्रोग्राम बनाते हैं जिसमें हमें टेबल को प्रिंट करना है एक उफ गिविन नंबर यूजिंग फॉर लूप ठीक है तो इस तरह से टेबल प्रिंट होगी तो सबसे पहले जैसे कि आप यहां देख सकते हो तो मैंने यहां header files और लिखी हुई है void weight function मैंने declare किया हुआ है और उसके बाद मैंने n और p integer declare किया हुए है और मैंने का कि enter the number जो भी number user enter करेगा उसका हम टेबल प्रिंट करेंगे और वो number मैंने किस में store कर लिया एंड वेरियाबल में store कर लिया इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे मैं लिखता हूँ, for int i is equal to 1, 1 से हमें 10 times loop चलाना है, because ऐसे 10 बार हमने print कराना है, ठीक है, then semicolon, i is less than equal to 10, i++, इसके बाद हमने क्या करना है यहाँ पे, यह जो हमने variable लिया था, p, p is equal to, किसको multiply करना है, number जो था in, into i के साथ, right, यह हमने यहाँ पे लिखना है, इसके बाद हमने क्या करना है, इसको print कराना है, printf, percentile d, comma, और यहाँ पे हम लिखेंगे p, ठीक है, यह number आपका print हो गया, और इसके बाद हम यहाँ पे लिखते है, printf, slash n, that means नय लाइन पे करसर आपका आ जाएगा, और फिर आपका यहाँ पे closing, और यह आपका final close हो गया, आपका avoid main function, आई इस program को execute करा के देखते हैं, कि क्या होता है, सबसे पहले हमने n और p variable यहाँ पे declare किये होए थे, यह हो गया n और यह हो गया आपका p, ठीक है, इसके बाद हमने का enter the number, let's say user नहीं यहाँ पे 5 डाला, फ for variable का i को initialize किया 1 से, और for loop चलाया, जो कि 10 times चलेगा, for loop यहाँ से यहाँ तक का है, i की value हमने ली यहाँ पे पहले 1, p is equal to n star i, that means n की value थी कितनी, 5, 5 into 1, which is p की value कितनी हो गई, यह आपकी p की value यहाँ पे हो जाएगी, कितनी, 5, और उसके अदा हमने का print a 5, that means 5 will be printed, इसके बा second time loop के लिए जाएगा, that means यहाँ पे रहेगा i plus plus, i की value कितनी हो जाएगी, i is equal to 2, i की value 2 हो गई, then 5 into 2, that means p की value कितनी हो गई, 10, उसके बाद मैंने क्या का, print fp, 10 will be printed, और 10 print करने का अगें कर सार आपका new line पे आजाएगा, और i की value फिर यहाँ से increment हो जाएगी, that means i is equal to 3, 3 हो है, that means loop के अंदर हम entry लेंगे, फिर 5 into i, i की value 3, that means 15, 15 हो गया, print f, p, p की value print करने है, that means 15, तो इस तरह से हमारा loop चलेगा, आप देख रहे हो, 5, 10, 15 and so on, कहा तक print होगा, 50 तक ऐसे print हो जाएगा, इस तरह से हमारा क्या होगा, table print हो जाएगा, अच्छा, इसी में कुछ variation करना च हाँ, let's say for example, मैं यहाँ पर output देना चाहता हूँ, 5 star 1 is equal to 5, ठीक है, 5 star 2 is equal to 10, अब मुझे output है, कुछ इस तरह से देना है, then मैं क्या करूँगा, simple मुझे थोड़ी सी code यहाँ पर change करनी पड़ेगी, यहाँ तक तो ठीक है, यह जो दो lines थी, इनको modify करना होगा, इनको modify कैसे क करेंगे, यहाँ पर मैं इस तरह से लिखोंगा, printf, ठीक है, और यहाँ पर लिखोंगा फिर मैं, let's say थोड़ा यहाँ पर clear नहीं है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, मैं यहाँ लिखता हूँ, printf, percentile d, सबसे पहला percentile d, because यह वाली value आएगी, इसके बाद मैं यहाँ लिखता फिर से value आएगी, जिसको हम यहाँ पर लिखेंगे, percentile d, ठीक है, और उसके बाद, यहाँ आपका closing हो गई, और comma, इसके बाद मैं यहाँ लिखूंगा, सबसे पहला d किसको represent कर रहा है, यहाँ पर number को, n, जो कि हमारा था 5, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा n, second वाला d किसको represent कर रहा था, i को, है ना, तो यहाँ पर मैं लिखूंगा, comma, i, और उसके बाद, सबसे आखरी वाला जो d था, यह किसको represent कर रहा है, यहाँ पर, p को, product, जो final हमारा answer है, तो यहाँ पर हमारा हो गया, p, तो इस तरह से यह printing होगी, जो आपको इस तरह से double quotes के अंदर, जहाँ ज लिखेंगे, तो पहला वाला, इसको पकड़ लेगा, यह आई है, जो second वाले को तो, यहाँ पर parameter आ जाएगा, और third वाला, इस पर आ जाएगा, और जो भी आप बीच में, इसके बीच में लिखेंगे, वो as it is, print होता जाएगा, और इसके बाद आपने एक line और लिखनी है, क यह print if, यह new line के लिए, तक करसर आपका new line पे आ जाए, ठीक है, तो यह instead of these two lines, अगर आप यह दो lines लिख देंगे, तो आपकी जो output है, वो इस तरह से generate होने लगेगी,